हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज 7.6 करेंगे, चैप्टर 7 फ्रैक्शन और क्वेश्चन नंबर हम लोग 9 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 9 है, Jaidev टेक्स टू सही one by five minute to walk across the school ground. Jaidev two one by five minute लेता है school ground को वॉक करने में। Rahul take seven by four minute to do the same और Rahul seven by four minute लेता है school ground को वॉक करने में। What who takes less time, कह रहे हैं कौन कम टाइम लेता है बाई what fraction. तो हम लिखेंगे टाइम टेकन, सॉल्यूशन लिखेंगे इसका, time taken by Jaidev is equal to two सही वन बाई फाइव। तो ये हमारा मिक्स फ्रैक्शन है, इसको हम सॉल्व करेंगे, पाँच दूनी दस और एक ग्यारह बटा five, eleven by five minutes, right. अब हम लिखेंगे Jaidev टेक्स टू सही one by five minute to walk. तो Jaidev कितना टाइम लेता है हमारा, टू सही वन बाई फाइव यानी कि पाँच दूनी दस और एक ग्यारह, इनकी इनकी मल्टीप्लाई हो जाती है और फिर जो आता है उसको इसमें ऊपर वाले के संग ऐड कर दिया जाता है। अब हम लिखेंगे time taken by Rahul. Rahul कितना टाइम लेता है, सेवन बाई फोर मिनट्स। अब कह रहे हैं हु टेक्स लेस टाइम, कौन कम टाइम लेता है, तो हम क्या करेंगे बाई what fraction. तो क्या, तो इसका हम क्या निकालेंगे, हम लिखेंगे एक तरफ लिख देंगे हम Jaidev और एक तरफ लिख देंगे हम Rahul, राइट। Jaidev का फ्रैक्शन कितना है इलेवन बाई फाइव, बीच में हम बॉक्स लगा देंगे और सेवन बाई फोर, ये बिल्कुल एट्थ क्वेश्चन की तरह है। अब फाइव और फोर का एलसीएम क्या आ जाएगा ट्वेंटी, तो नीचे हमें क्या बनाना है ट्वेंटी बनाना है, बॉक्स बनाएंगे बीच में, नीचे हमें क्या बनाना है ट्वेंटी। तो फाइव को किससे मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी आ जाए फोर से, तो ऊपर भी हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे फोर से। फोर को हमें बनाना है ट्वेंटी, तो फोर को किससे मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, तो ऊपर भी हम कर देंगे फाइव से मल्टीप्लाई, तो ऊपर हो जाएगा हमारा फोर्टी फोर, ग्यारह चौक चौवालीस और सात पंजे पैंतीस। अब हम देखेंगे कि हमारे ये फ्रैक्शन कैसे हो गए, लाइक फ्रैक्शंस हो गए, क्योंकि डेनोमिनेटर सेम है। जब डेनोमिनेटर सेम होता है तो हम देखते हैं कि ऊपर जो डिजिट न्यूमरेटर में जो छोटा है वो छोटा, उसका फ्रैक्शन छोटा रहेगा, यानी कि ये हमारा बड़ा हो गया और ये छोटा हो गया, यानी कि ये कि पूछ रहे हैं हु टेक्स लेस टाइम, तो कौन कम टाइम ले रहा है, ये तो Jaidev तो ज़्यादा ले रहा है और Rahul कम ले रहा है, तो हम लिख देंगे Rahul takes less time to walk across school ground school ground. ठीक है, अब वो कह रहा है बाई what fraction, तो हम क्या करेंगे, इनको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, डिफरेंस निकाल लेंगे इनका, डिफरेंस निकालेंगे हम इसका, तो क्या आ गया forty four by twenty minus thirty five by twenty, तो एलसीएम हमारा ट्वेंटी आ गया। फोर्टी फोर में से थर्टी फाइव हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो कितना आएगा, नाइन बाई ट्वेंटी। हम्म, तो फ्रैक्शन हमारा कितना आ गया, fraction is equal to nine by twenty. और फ्रैक्शन हमसे पूछा है कि फ्रैक्शन कितना आएगा बाई व्हाट फ्रैक्शन, तो फ्रैक्शन हमारा नाइन बाई ट्वेंटी। और वो कह रहे हैं कि हु टेक्स लेस टाइम, तो Rahul takes less time, right. तो यही इस क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। और वीडियो पसंद आ रहा हो तो कमेंट बॉक्स में बताइए कि वीडियो कैसा लगा, और लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।